टीम 11 के अफसरों के साथ सीएम योगी समीक्षा बैठक करेंगे। तो सुबह साढ़े नौ बजे बताया जा रहा है जब मुख्यमंत्री आवास पर ये समीक्षा बैठक होगी। तो पिछले 24 घंटे में कोरोना के चलते यूपी के हालात क्या कुछ हैं, इसको लेकर जानकारी हासिल की जाएगी। तो वहीं प्रवासी श्रमिकों की वापसी पर बैठक में समीक्षा होगी। तो कम्युनिटी किचन और साथ ही क्वारंटीन सेंटर की व्यवस्थाओं पर भी चर्चा यहाँ पर होनी है। इसके साथ ही स्वास्थ्य सेवाओं की बेहतरी की समीक्षा करेंगे। तो लॉकडाउन के अनुपालन की कार्रवाई की समीक्षा भी सीएम yogi adityanath करने वाले हैं। तो साढ़े नौ बजे बताया जा रहा है जब सीएम आवास में ये बैठक होगी टीम 11 के अधिकारियों के साथ प्रदेश के 24 घंटे के हालातों को लेकर, तो वहीं प्रवासी मजदूरों को लेकर, साथ ही अस्पतालों में किस तरह से व्यवस्थाएं मिल रही हैं, चाहे वो क्वारंटीन सेंटर हो या फिर किचन की ही बात क्यों ना हो, तो इन तमाम चीजों को लेकर पुख्ता जानकारी हासिल की जाएगी। और नरेंद्र यादव फिलहाल हमारे साथ हमारे सहयोगी ज्यादा जानकारी के लिए जुड़ गए हैं, उनका रुख कर लेते हैं। नरेंद्र, कल भी हमने देखा था कि सीएम योगी ने बैठक की और प्रवासी मजदूरों को लेकर एक अहम फैसला यहाँ पर दिया गया, जो लंबे समय से कहीं ना कहीं उसको लेकर कयास लगाए जा रहे थे। अब अगर आज की बात करें तो आज भी चर्चा इसी को लेकर होनी है, लेकिन क्या कुछ अहम ऐसे फैसले जिन पर चर्चा होना ज्यादा जरूरी है अभी?
बिल्कुल, जो बड़ी संख्या में प्रदेश में मजदूर आ रहे हैं वो, वो एक बड़ी समस्या है। उनको क्वारंटाइन करना, उनको गाइडलाइन के हिसाब से उनके घरों तक पहुंचाना, और सरकार ने फैसला भी कर लिया है कि जल्द से जल्द उनको रोजगार दिया जाएगा, इसके लिए अध्यादेश सरकार लाएगी। लेकिन इस समय के हालात जो हैं पिछले 24 घंटों में, उसको लेकर सीएम yogi adityanath बैठक कर रहे हैं। आज अपने आवास 5 केडी पर बैठक कर रहे हैं। अगर टाइमिंग की बात की जाए तो पहले 10:30 बजे और 11 बजे बैठक होती थी, लेकिन आज सीएम ने फैसला किया है कि 9:30 बजे ही बैठक करेंगे और उसके बाद दिशा निर्देश जारी करेंगे। निश्चित तौर पे जो पिछले चौ-, 24 घंटों में हालात प्रदेश के बदलते हैं या कोई समस्याएं खड़ी होती हैं, उसको लेकर अधिकारियों से फीडबैक लेते हैं और उसके बाद आवश्यक दिशा निर्देश सीएम yogi adityanath की तरफ से जारी किया जाता है।
हम्म।
अगर बात की जाए कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या जो लगातार बढ़ रही है, इसको लेकर भी आज इस मीटिंग में चर्चा होगी कि किस तरीके से कोरोना संक्रमण के फैलाव को रोका जाए। चिंता का विषय ये है कि बहुत सारे जिलों को अब कोरोना अपने चपेट में ले चुका है। 71 जिलों में कोरोना का संक्रमण फैल चुका है। इस पर निश्चित तौर पे चर्चा होगी। जो ग्रीन जोन वाले जिले थे वहां पर कोरोना के केसेज मिल रहे हैं। वहीं बड़ी संख्या में जो मजदूर क्वारंटाइन सेंटरों में जा रहे हैं या उनके भोजन की व्यवस्था कम्युनिटी सेंटर से जो होती थी उसको चुस्त दुरुस्त करना है। कई जगह से खबरें आई कि उनको ठीक से भोजन नहीं दिया जाता या राशन वितरण में कहीं गड़बड़ी की जा रही या शिकायत आई है तो उस पर समीक्षा होगी।
जी।
वहीं दूसरी तरफ जो किसानों का गेहूँ है उसकी खरीद भी चल रही है, इस पर भी सीएम का फोकस है कि किसानों को गेहूँ का मूल्य तुरंत भुगतान किया जाए, कोई घट घटतौली ना की जाए, इस पर भी उनका फोकस रहेगा, क्योंकि जो टीम अलेवन है उसमें तमाम विभागों के प्रमुख सचिव भी शामिल होते हैं, उनसे फीडबैक लिया जाता है कि कितना भुगतान कर दिया गया, कितना बकाया और किस तरीके से किसानों के ऊपर ध्यान दिया जा रहा।
जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो कई कई सारे मुद्दे हैं जिसको लेकर आज गहन मंथन साढ़े नौ बजे से सीएम आवास पर शुरू होगा। इसके बाद गाइड गाइडलाइन के हिसाब से काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इस पे करेंगे।
जी जी।
लेकिन सबसे ज़्यादा फोकस इस पर भी होगा कि लॉकडाउन का पालन अब सख्ती से करना होगा, क्योंकि जो जिले ग्रीन ऑरेंज जोन में हैं या रेड जोन में हैं उनमें निश्चित तौर पे कड़ाई करने पर सहमति बन सकती है, क्योंकि लगातार लोग सड़कों पर ज़्यादा संख्या में निकल रहे हैं, ऐसे समस्याएं आएंगी, इसको लेकर भी चर्चा हो सकती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक विकल्प ये भी बन सकता है कि लॉकडाउन का कड़ाई से पालन किया जाए, क्योंकि लगातार कोरोना के केसेज उत्तर प्रदेश में बढ़ रहे हैं। और दूसरी बड़ी समस्या ये है कि बड़ी संख्या में जो मजदूर आ रहे हैं वो पैदल चल रहे हैं, सड़कों पे दिखाई देते हैं, और इसके लिए भी लगातार cm yogi adityanath की तरफ से अपील की जाती रही है और तमाम जिलाधिकारी भी इस पे कार्रवाई करते रहे हैं कि लोगों को बसों से ही उनके घरों तक पहुंचाया जाए, लोग सड़कों पर भीड़ ना लगाएं और सड़कों पर पैदल ना चलें, जिससे कोई कैजुअलिटी ना हो।
जी जी जी। हम्म। हम्म।
तो हर हर मुद्दे को cm yogi adityanath अपने इस टीम अलेवन की बैठक में उठाते हैं और हर पर फीडबैक लेते हैं, चाहे वो क्वारंटाइन सेंटर का मामला हो।
बिल्कुल। हम्म।
स्वास्थ्य सुविधाओं में एक बड़ी उपलब्धि के लिए टारगेट दिया गया था कि बावन हजार बेड जो है कोरोना के लिए आरक्षित किए जाएं, यानी तैयार किए जाएं।
हम्म।
करीब पचास हजार के आसपास बेडों की व्यवस्था उत्तर प्रदेश में कर ली गई है और आगे लक्ष्य के लिए भी काम चल रहा है।
हम्म।
तो जो आइसोलेशन सेंटर हैं वहां पर भी व्यवस्थाओं पर चर्चा होगी। इस तरीके से पूरा जो हालात है उत्तर प्रदेश का, चाहे किसान हो, मजदूर हो, पीड़ित कोरोना के पीड़ित हों और डॉक्टर हों, इनको किसी तरीके से कोई असुविधा ना आए और किस तरीके से मशीनरी में सुधार करके इसको या कानूनों या गाइडलाइन का पालन करवाते हुए किस तरीके से उत्तर प्रदेश की व्यवस्था को बेहतर किया जा सकेगा, इस पर चर्चा होगी।
हम्म हम्म। जी।
जी।
यानी कि आज तमाम सभी मुद्दे इस मीटिंग में शामिल होंगे जो बेहद ज़रूरी है फिलहाल प्रदेश के लिहाज से देखा जाए और इस संकट के लिहाज से देखा जाए, चाहे वो डॉक्टर्स है जैसा कि आपने बताया, चाहे वो प्रवासी मजदूर जो अपने अपने घर लौट आए हैं उनके लिए किस तरह से व्यवस्था होनी है इसको लेकर भी। लेकिन क्या अभी तक कहीं से ये जानकारी नरेंद्र हासिल हो पाई है, क्योंकि बसों के जरिए यहाँ पर लाया जा रहा है प्रवासी मजदूरों को, उन्हें क्वारंटीन सेंटर में भेजा जा रहा है और खाने पीने की उनके लिए व्यवस्था की जा रही है, तो क्या अभी कहीं से ऐसी खबर कि अव्यवस्था का आलम कहीं पर नजर आ रहा हो?
देखिए, कोई बड़ी अव्यवस्था की सूचना अब तक प्रदेश से नहीं आई है। जो ट्रेनों से लोग आते हैं उनके लिए पूरी संख्या निश्चित होती है और प्रदेश सरकार के पास वो आंकड़े भी होते हैं कि जो प्रवासी मजदूर आ रहे हैं किस स्टेशन पे उतरेंगे, कितनी संख्या में आएंगे। उनके लिए पर्याप्त संख्या में पुलिस बल और स्वास्थ्य कर्मी वहां पर लगाए जाते हैं और प्रॉपर गाइडलाइन का पालन करते हुए उनको बसों में बिठाया जाता है और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए मास्क लगाकर उनको मूवमेंट किया जाता है। उत्तर प्रदेश में चालीस ऐसे जिले हैं जहां पर ट्रेनों की सुविधा है, सीधे ट्रेनों से अपने अपने जिलों में वो प्रवासी मजदूर पहुंचेंगे और वहां से बसों से व्यवस्था की जाएगी।
जी।
हालांकि बहुत संख्या में लोग देखे जा सकते हैं कि जिले से जिले का जो मूवमेंट है उसमें उसमें काफ़ी संख्या में लोग एक जिले से दूसरे जिलों जिलों में जो काम करते थे अपने घरों की तरफ जा रहे हैं, वो साइकिल से निकल पड़ते हैं या पैदल निकल पड़ते हैं।
हम्म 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 हम्म।
ये एक बड़ी समस्या उत्तर प्रदेश में है कि अंतर अंतर्राज्यीय जो मजदूर हैं या दूसरे जनपदों में हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल, लेकिन सरकार कोशिश ये कर रही है कि जो लोग सड़कों पर हैं या जो पैदल ही अपने घर जाने की कोशिश कर रहे हैं वो ऐसा ना करें, क्योंकि सरकार पूरी व्यवस्था उनके लिए यहाँ पर किए हुए है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका नरेंद्र, हमारे साथ जुड़ने के लिए।